तो what's up guys, welcome back to another video of Code with Dhruv YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको bataunga कि आप किस तरीके से Flutter की मदद से Sqflite database में अपने डेटा को अपडेट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो को आप देखते रहिए और मैं आपको bataunga कि कितनी आसान तरीके से आप ये कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। कि आपको मालूम है कि पिछले वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कि आप किस तरीके से रीड ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं database में Flutter से। तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ आई बटन पे क्लिक करके वो वाला वीडियो देख सकते हैं। तो चलो यार अब हम स्टार्ट करते हैं। और एक्चुअली अपडेट करना काफ़ी आसान है। यहाँ पर आपको यहाँ पर जो हमने जो है वो आपको मालूम ही होगा कि यहाँ पर एक फाइल बनाई है डी बी डॉट डार्ट नाम की, जिसमें हम सारे ऑपरेशंस यहाँ पर परफॉर्म करते हैं अलग अलग database के जो रहते हैं। तो क्रिएट और रीड का तो हमने कर लिया है, अब आज बारी है अपडेट की। सो अपडेट करना हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं बना रहा हूँ एक फ्यूचर टाइप का वेरिएबल, एंड फ्यूचर टाइप का वेरिएबल बनाने के बाद में मैं इसमें एक इंट पास करा रहा हूँ, ठीक है। इंटीजर मतलब ये एंड में रिटर्न करेगा। इसका नाम रख रहा हूँ अपडेट नोट्स, अपडेट नोट नाम का, ठीक है। एंड यहाँ पर ये फंक्शन होने वाला है एसिंक। ये होने के बाद में इसके अंदर मैं लिखूंगा फाइनल डीबी, एक database का मैं यहाँ पर इंस्टेंस बना रहा हूँ, await instance instance dot sorry dot database. तो ये मैंने इंस्टेंस बना लिया। अब यहाँ पर सिर्फ एक लाइन का कोड है अपडेट कराने के लिए, आपको लिखना है रिटर्न, देन इसके बाद में अवेट, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अपडेट करेंगे, database ऑपरेशन है, थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। देन इसके बाद में बोलूँगा डीबी देन डॉट अपडेट. देखिए आपको यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ मिल रही है, तो हम Update Method का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले देना पड़ता है कि भाई आपको कौन सी टेबल में अपडेट करना है। तो हमारी टेबल का नाम क्या है, हमने हमारी टेबल किस नाम से बनाई है, नोट्स नाम से बनाई है। तो वो नोट्स में यहाँ पर नाम पास करा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आपको ये पास करना पड़ता है। देन उसके बाद में आपको पास करनी पड़ती है वैल्यूज़, कि कौन कौन से वैल्यूज़ को आप अपडेट कराना चाहते हैं। सो, यहाँ पर आपको जेसन फॉर्मेट में अपना डेटा पास कराना होता है, जैसे कि कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर लिखना होता है कि भाई मुझे यहाँ पर पास कराना है, लेट्स सपोज टाइटल अपडेट कराना है, एंड टाइटल क्या होना चाहिए, टाइटल लेट्स सपोज हमारा होना चाहिए यहाँ पर this is a updated title, ठीक है, ये अपडेट हो जाना चाहिए। ये करने के बाद में ये करने के बाद में ये हमने आ, कुछ इस तरीके से लगा दिया। यहाँ पर एंड में सेमीकोलन लगाना है, वो लगा दिया। ये आपको जेसन में आप जितना भी चाहें, जैसे कि हमारे इसमें टाइटल है, आ, हमारे टेबल में फील्ड का एक टाइटल फील्ड है, देन इसके बाद में एक पिन फील्ड है, एक कंटेंट फील्ड है, क्रिएटेड टाइम फील्ड है। तो आप कोई से भी यहाँ पर वैल्यू पास करा सकते हैं कॉमा लगा के एंड फील्ड का नाम और जो भी आपको उसमें वैल्यू अपडेट करनी है वो। बट ध्यान रखना है कि भाई जो फील्ड जिस टाइप की है उसमें वही टाइप का आप डेटा पास कराएं, कोई अलग टाइप का डेटा आप पास ना करा दें। ये मुझे एरर दे रहा है, ये बोल रहा है कि भाई ये नल हो सकता है आपका ये जो मेथड है, तो इसको आप एक नल चेक लगा दीजिए। तो मैंने बोला ये लो भाई नल चेक लगा दिया मैंने।
हाँ, तो मैं बोल रहा था कि भाई आपको वैल्यू पास कराना है। अब ये वैल्यू कहाँ पर अपडेट होनी चाहिए, तो इसके लिए एक यहाँ पर पैरामीटर आता है वेयर नाम से। वेयर में आप पास करा सकते हैं कि आपको कहाँ पर ये वैल्यू अपडेट करनी है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है, हमने जब पिछला आ, पिछले वीडियो में जब हम नोट्स को रीड कर रहे थे तो वहाँ पर हमने जब एक नोट को रीड कर रहे थे तो वहाँ पर हम आईडी पास कराते थे एंड आईडी से फिर हम ढूंढते थे कि यहाँ पर कौन सी आईडी को आपको अपडेट कराना, मतलब कौन सी आईडी को आपको रीड करना है। तो उसी तरीके से मैं यहाँ पर भी आईडी पास कराऊंगा। तो इस फंक्शन में एज अ पैरामीटर एक आईडी पास करा रहा हूँ एंड इस आईडी को मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा where where ID is equal to five, ठीक है, जहाँ पर आईडी पाँच हो। बट इस तरीके से हम डेटा पास नहीं कराते हैं, हम यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लगाते हैं एसक्यूएल इंजेक्शन से बचने के लिए, एसक्यूएल इंजेक्शन अटैक से बचने के लिए। एंड यहाँ पर आपको वेयर आर्क्स में आपको लिस्ट ऑफ जो आपकी आया जो भी है यहाँ पर वेयर भी आपकी जो कंडीशन है उसको पास करनी पड़ती है। तो ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर वेयर I D के पास कराएं, इसके अलावा भी आप काफ़ी सारे पैरामीटर पास करा सकते हैं, जैसे where I D is equal to created time is equal to जो भी आपकी मर्जी हो, बट हम आईडी से ही अपडेट करेंगे इसलिए। तो बस ये दो लाइन का कोड था और इस दो लाइन के कोड से आपका जो है वो अपडेट हो जाएगा काम। तो चलिए अब हम इसको एक बार रन करके देखते हैं। तो मैं जाऊंगा मेरे होम डॉट डार्ट में और मैं मेरा एमुलेटर चालू कर देता हूँ और एमुलेटर चालू कर देता हूँ ताकि मुझे कंसोल में दिखे कि हाँ भाई क्या चल रहा है। ओके सो गाइज यहाँ पर मैंने मेरा ऐप रन कर दिया है एंड ऐप रन करने के बाद में अब मैं जाऊँगा आ, मेरे होम पेज पर और यहाँ होम पेज पर जाने के बाद में यहाँ पर मैं जो है वो एक नया क्रिएट करूँगा, एक नई मेथड, इसका नाम मैं रखूँगा फ्यूचर एंड ये एंड में रिटर्न करेगी हमें एक स्ट्रिंग एंड स्ट्रिंग रिटर्न करने के बाद मैं इसमें लिख दूंगा अपडेट वन नोट, क्योंकि एक नोट को अपडेट करने काम आती है। एंड then इसके बाद मैं एसिंक, एसिंक बनाने के बाद में मैं इसमें लिखूंगा await notes database dot instance dot update note and यहाँ पर आपको आईडी पास करानी पड़ेगी। तो लेट सपोज हम फाइव आईडी फाइव आईडी डाल देते हैं यहाँ पर एंड एंड में एक सेमीकोलन लगा देते हैं। एंड इसके बाद में हमें रीड भी करना है सारे नोट्स, तो मैं यहाँ पर गेट ऑल नोट्स पर जो है वो जो गेट ऑल नोट्स को अनकमेंट कर दूंगा, जिससे कि मुझे यहाँ पर मेरे सारे नोट्स दिख जाएंगे। मैं इसको एक बार हॉट रीस्टार्ट करता हूँ और चेक करता हूँ कि क्या मेरी जो नोट्स है वो अपडेट हुआ कि नहीं। अगर अपडेट होगा ऑब्वियसली बात है आपको वहाँ पर जो नोट नंबर फाइव है जिसकी आईडी नोट फाइव है वहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा टाइटल में this is a updated note. तो यहाँ पर हॉट रिस्टार्ट हो रहा है, काफ़ी लंबा समय लगा रहा है, इतना लंबा समय इसको लगाना नहीं चाहिए, बट मे बी यहाँ पर uh, कुछ भी हो सकता है। अभी हमें यहाँ पर कुछ कंसोल में भी नहीं दिख रहा है कि क्या चल रहा है इसमें, तो हम कुछ डिटेक्ट भी नहीं कर सकते। और उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद आ रहे होंगे, वीडियोस की फ्रीक्वेंसी पसंद आ रही होगी, जिस तरीके से वीडियोस अपलोड हो रहे हैं और वीडियोस का कंटेंट भी पसंद आ रहा होगा। यार बस एक मुझे आपसे शिकायत है यार कि आप गाइस, आप लोग है ना कम लाइक नहीं करते यार वीडियो को, मतलब थोड़ा लाइक कर दिया करो तो थोड़ा सा क्या उससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है यार कि भाई कोई मेरे वीडियोस को पसंद कर रहा है तो मुझे भी मेहनत करनी चाहिए ताकि वो जो समय दे रहे हैं मेरे चैनल पर वो उनका वेस्ट ना जाए और वो और ज़्यादा सीखें मुझसे और ज़्यादा यहाँ से सीख के जाएँ। तो आपको बस एक लाइक ही करना है, एक बटन ही दबाना है तो दबा दिया करो यार, मतलब कि हर वीडियो में। सो यहाँ पर हॉट रिस्टार्ट नहीं हो रहा तो लेट्स सी मैं एक बार इसको कम्प्लीटली टर्मिनेट करके एंड एक बार वापस से स्टार्ट करता हूँ। तो मैं यहाँ पर function okay so the error is वो वहाँ पर इसलिए अब वो अपडेट नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर मैंने फ्यूचर का रिटर्न टाइप स्ट्रिंग बना दिया था। यहाँ पर भी मैंने स्ट्रिंग ही बनाया हुआ है तो मैं इन रिटर्न टाइप ऑफ स्ट्रिंग को हटा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हम कुछ रिटर्न नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम वाइड रिटर्न कर रहे हैं। तो वो रिटर्न टाइप स्ट्रिंग हो गया था, इसके कारण एरर आ रहा था और वो नोट्स अपडेट नहीं हो रहे थे। तो मैंने जैसे रिटर्न टाइप स्ट्रिंग यहाँ से हटाया, अपडेट नोट को कॉल कराया, तो मेरा यहाँ पर आप आईडी नंबर फाइव को देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ आ गया दिस इज़ अपडेटेड टाइटल, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा highlighted, this is updated title लिखा हुआ आ गया। लेट सपोज मैं यहाँ पर डी बी डॉट डार्ट में जाता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ this is updated title by code with Dhruv. ये लिखने के बाद में मैं हॉट रीस्टार्ट करता हूँ तो आप यहाँ पर चेंजेस देखेंगे, ये रीस्टार्ट हो चुका है। And I D number five, I D number five में देखो ये रहा, दिस इज़ अपडेटेड टाइटल. सो एक, एक और एरर है, एक और एरर ये है कि भाई जो हमारा अपडेट नोट वाली जो मेथड है उसमें हमने फ्यूचर में रिटर्न कराया था इंटीजर, ठीक है, बट उस इंटीजर का कोई मतलब नहीं था, तो मैंने उस इंटीजर को हटा दिया, उसको वॉइड रिटर्न कर दिया और यहाँ पर रिटर्न कुछ नहीं कराया, ठीक है। तो मैं आपको एक बार वापस से समझा देता हूँ कि आखिरकार मैंने क्या क्या, काफ़ी एरर्स आ गए, सॉरी उसके लिए, बट मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर एक फ्यूचर टाइप का एक, आपको क्या करना है, फ्यूचर टाइप का एक जो है फंक्शन क्रिएट करना है एंड इसमें रिटर्न क्या कराना है, वॉइड, कुछ भी यहाँ पर आपको रिटर्न नहीं कराना। देन आपको अपडेट नोट अपने फंक्शन का नाम लिखना है, देन इंट आईडी आपको यहाँ पर लेना है कि भाई कौन सी, ताकि हम इसे बाद में यूज़ करें कि भाई जिस भी आईडी का आपको नोट अपडेट करना है। देन इसको एसिंक बना देना है। देन इसके अंदर आपको डीबी जो आपका database है उसका एक इंस्टेंस ले लेना है, फाइनल डीबी में उसमें हमने उसको स्टोर कर लिया है। देन इसके बाद में आपको एक मेथड कॉल करानी है डीबी डॉट अपडेट, और इसको आपको अवेट रखना है क्योंकि ऑब्वियसली कुछ टाइम लगने वाला है। सबसे पहले आपको फिर यहाँ पर पास करानी पड़ता है नोट्स कि भाई आपका जो टेबल का नाम क्या है वो आपको यहाँ पर पास कराना पड़ता है। टेबल का नाम पास कराने के बाद में आपको यहाँ पर जेसन फॉर्मेट में जो आपकी वैल्यू कुछ आपका चेंजेस करना है वो पास कराना पड़ता है। जैसे कि मैंने मैंने यहाँ पर जेसन फॉर्मेट में पास कराया टाइटल एंड देन मैंने यहाँ पर लगाया कॉलन एंड देन इसके बाद में मैंने लगाया कॉलन में क्या, एक तरीके से मैप भी हो गया, मैप भी कह सकते हैं आप इसको, बट जेसन कहना अच्छा बात है क्योंकि बड़ा अगर डेटा रहेगा तो जेसन करना पड़ेगा। चलो उसको हम बाद में देखेंगे, बताऊंगा मैं आपको उसको किस तरीके से करना है। अभी के लिए तो आपको कुछ इस तरीके से अपडेट करानी है वैल्यूज को, टाइटल मतलब कि फील्ड का नाम एंड जो उसकी भी वैल्यू जो भी आपको अपडेट करानी है वो आपको लिख देना है, ठीक है।
एंड अगर आपको इसी तरीके से दूसरी और अपडेट करानी है तो आपको यहाँ पर लगा देना है कॉमा एंड देन यहाँ पर फील्ड का नेम, फील्ड का नेम एंड देन यहाँ पर कॉलन लगा के फील्ड की वैल्यू, ठीक है, वो नंबर इंट बोल जो भी आपके हिसाब से जो भी आपको अपडेट करना वो होगी। देन इसके बाद में आपको एक यहाँ पर पैरामीटर का यूज़ करना है वेयर एंड देन इसमें आपको यहाँ पर पास कराना है कहाँ पर पास होनी चाहिए, तो ID is equal to question mark SQL injection से बचाने के लिए एंड क्वेश्चन मार्क के बाद में वेयर आर्क्स एंड यहाँ पर आपको लिस्ट ऑफ जो भी आपका जो वेयर में कंडीशन में है वैल्यू वो आपको यहाँ पर पास करानी हुई, तो यहाँ पर हमने where args is equal to ID ये हमने पास करा दिया, ठीक है। तो ये आपका हो गया फ्यूचर। आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको सारा कोड जो है डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है, तो अगर आपने नहीं भी लिखा है, अगर आपने तो आपको इसमें गलती भी हो रही है तो आप वहाँ से देख सकते हैं। देन इसके बाद में हम होम पेज पर आए, हमने यहाँ पर फ्यूचर अपडेट नोट नाम से एक वेरिएबल सॉरी फंक्शन क्रिएट करा एंड इसको मैंने एसिंक बनाया, मतलब एसिंक्रोनस फंक्शन है। फ्यूचर में ये वॉइड रिटर्न कर रहा है। यहाँ पर मैंने अवेट मेथड की मदद से note database dot instance dot update note को कॉल करा और यहाँ पर आईडी मैंने पास करा दी डेटाबेस की, और सॉरी जो एंट्री की जो आईडी है वो मैंने पास करा दी पाँच। एंड देन इसके बाद में मैंने ये जो अपडेट नोट वाली जो मेथड थी इसको मैंने मेरी इनिट स्टेट मेथड में कॉल करा दिया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर गेट ऑल नोट्स की जगह मैं यहाँ पर गेट वन नोट को यहाँ पर जो है इनेबल करना चाहूँगा एंड रीड नोट में यहाँ पर पाँच डालता हूँ ताकि मेरा पांचवा वाला मुझे रीड हो जाए एंड जो अपडेट नोट है वो भी पांचवा वाला। एंड देन इसके बाद मैं डीबी में जाकर अब आपको एक बार फाइनली बता देता हूँ कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा है। तो लेट सपोज मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ, जैसे कि आ, हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो ये मैसेज भी है भाई, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना तो आप कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसको हम अपडेट भी करके देख लेते हैं। तो मैंने इसको करा एक बार हॉट रीस्टार्ट, ये मैंने हॉट रीस्टार्ट करा, कंसोल में चल के देखते हैं, टर्मिनल में जाके तो देखो टाइटल यहाँ पर चेंज हो गया, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ओके। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से अब आपको यहाँ पर क्रिएट करना है, आई थिंक अपडेट करना है डेटाबेस में किसी वैल्यू को। तो अगर आपके कोई भी सजेशन, कोई भी क्वेरी, कोई भी दिक्कत, समस्या, दुविधा हो तो आप जो है वो कमेंट सेक्शन में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं या फिर टेलीग्राम का ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपको वीडियो को लाइक कर देना है, अगर आपको चैनल पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और साथ ही में दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलिएगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही और मिलूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बम बम बाय।